dictation start होगा पांच सेकंड बाद। स्टार्ट। राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण एन टी सी ए ने देश में एक और टाइगर रिजर्व पर अपनी मुहर लगा दी है, जो कि राजस्थान की धौलपुर करौली क्षेत्र में होगा। विराम। देश में जिस तरह हाल के दशकों में बाघों की तादाद बढ़ रही है, कोमा उसे देखते हुए ज़्यादा बाघ परियोजनाएं होना जरूरी हो गया है। विराम। अभी राजस्थान में कुंभलगढ़ टाइगर रिजर्व के रूप में एक और बाघ परियोजना कतार में है। विराम। देश में बाघ परियोजना की स्वर्ण जयंती मनाई जा रही है। विराम। ऐसे मौके पर बाघों के संरक्षण के लिए उनके घरौंदे को अधिक से अधिक सुरक्षित किए जाने की जरूरत है। पैरा। बाघ हमारे पारिस्थितिकी तंत्र और संस्कृति का अहम हिस्सा रहा है। विराम। माना भी जाता है कि भारत बाघों का सबसे बड़ा बसेरा रहा है। विराम। आंकड़ों के अनुसार कोमा उन्नीसवीं सदी के अंत में भारत के जंगलों में चालीस हजार बाघ थे। विराम। लेकिन कोमा बीसवीं सदी में बड़े स्तर पर शिकार करने की प्रवृत्ति और जंगलों के नष्ट होने के कारण बाघों की संख्या में भारी गिरावट आई। विराम। यही वजह रही कि बाघों के अस्तित्व को बनाए रखने और उनकी देखभाल सुनिश्चित करने के लिए देश में उन्नीस सौ तिहत्तर में बाघ परियोजना की शुरुआत की गई। विराम। आज देश में पचहत्तर हजार वर्ग किलोमीटर से अधिक क्षेत्र में फैले चौपन बाघ प्रोजेक्ट हैं। विराम। भारत में बाघों की आबादी बढ़कर तीन हजार एक सौ सड़सठ हो गई है। विराम। दुनिया की पचहत्तर प्रतिशत बाघ की आबादी भारत में है। विराम। देश में बेहतर तकनीक और मजबूत सुरक्षा तंत्र के कारण जंगलों में बाघों के शिकार में काफी कमी आई है। कोमा।
लेकिन खतरे पूरी तरह से खत्म नहीं हुए हैं। विराम। अधिकतर बाघ परियोजनाएं बढ़ते मानवीय दखल के कारण सुरक्षित नहीं कही जा सकती हैं। विराम। कहीं बाघ सफारी के नाम पर तो कहीं सीमाएं खुली होने के कारण बाघों के घरौंदे में मानवीय दखल जारी है। विराम। इसके कारण बाघों के रहवास अशांत हो रहे हैं। विराम। ऐसा भी होता रहा है कि बाघ जंगल से बाहर निकलकर बस्तियों में आ रहे हैं कोमा जिससे वे मानव से संघर्ष के शिकार हो रहे हैं। विराम। इस साल बाघों की मासिक औसत मृत्यु दर लगभग सत्रह रही है। विराम। जो पिछले एक दशक में दस तक दर्ज की गई। विराम। पैरा। बाघों के संरक्षण के प्रयासों के बावजूद व्यावहारिक तौर पर जो चुनौतियां सामने आ रही हैं कोमा उन पर ठोस तरीके से ध्यान दिए जाने की जरूरत है। विराम। हमारा लक्ष्य बाघों के रहवास के अनुरूप ही बाघों की आबादी का होना चाहिए। विराम। लेकिन कोमा हम देश में बाघों की संख्या को इस रफ्तार से भी नहीं बढ़ा सकते कोमा क्योंकि इससे मानव के साथ उनके संघर्ष में वृद्धि होगी। विराम। आज सबसे बड़ी जरूरत बाघों के रहवास को हर तरीके से सुरक्षित किए जाने की है। विराम। इसके लिए जंगल में मानवीय दखल कम से कम रखना होगा। समाप्त। दोस्तों, इसका पीडीएफ फाइल हमारे Telegram channel study with H P Swami पे डाल रखी है। आज के लिए धन्यवाद।